Hello everyone, welcome to Vedath NEET. मैं हूं आपकी मधुरी और आज मैं लेकर आ गई हूं फिर से physics की एक बहुत ही बेहतरीन सी क्लास। तो चलो आज की क्लास को शुरू करते हैं और हमेशा की तरह हम लोग रिकॉल करेंगे कि हमने पिछले क्लास में क्या पढ़ा था। तो पिछले क्लास में हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था? यस, हमने जो है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ निकालना सीखा, फिर हमने एंगल्स, डिग्रीज वगैरह, एंगल को कैसे मेज़र करते हैं डिग्री में, रेडियन में, ये सारी चीज़ें हमने देखी। फिर ट्रिग्नोमेट्रिक स्क्वायर की हमने देखी। देन आफ्टर हम लोग जो है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जो है वो कैसे फाइंड आउट करते हैं बाय द क्वेश्चंस, वो हमने देखा। देन आफ्टर फिर हम लोग मूव कर गए कुछ रिलेशनशिप की तरफ, जहाँ पे हमने साइन, कॉस, टेन, बेसिकली जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है उनका आपस में रिलेशंस को हमने देखा। और भी है बहुत सारे, बट मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया। और आज जो है, आज की क्लास में सबसे पहले हम लोग एंगल्स देखेंगे कि एंगल्स की वैल्यू कैसे लर्न करते हैं या किस तरीके से ध्यान में रखते हैं, बिकॉज बहुत सारे बच्चे जो है वो इनकी प्रॉब्लम होती है। सो दैट कि चलो पहले इसको क्लियर करते हैं। डोंट वरी, मैं आपको दो तरीके बताऊंगी, दोनों में से जो भी तरीका आपको सुटेबल लगे आप उसको फॉलो करना। ओके, तो चलो आज की क्लास को शुरू करते हैं। ध्यान से देखो कि ये जो है ना हैंड को ना अपने ये ये आपके हैंड का ना फ्रंट साइड है, जिसको आप हथेली बोलते हो ना, हथेली, ये ये वाला हिस्सा है, ठीक है। ये एक्चुअली ये आपके लेफ्ट हैंड है, ठीक है। मैं बता दूं कि ये जो है हमने जो लिया है ये आपके लेफ्ट हैंड लिया है, ठीक है, लेफ्ट हैंड। ये ये आपका थंब रहा, ठीक है, ये आपका इंडेक्स फिंगर, ये मिडिल फिंगर, ये रिंग फिंगर और ये लिटिल फिंगर, ठीक है। आप अगर अलग नाम से जानते हो या कोई कई बच्चे ऐसे होते हैं कि <laughs> बोलते हैं ना अलग अलग नाम से, तो वो चीज़ नहीं, बट जनरली इसका जो नाम है आप उससे ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए अब ध्यान दीजिए कि हम ना हर एक यहाँ पे जितने भी हमारे फिंगर हैं इनको हम इस तरीके से जैसे यहाँ फिगर में दिखाया गया है वैसे हम लोग रखेंगे और सबको हम एंगल वाइज जो है वो मानेंगे कि ये देखो, ये जो है हम मान के चलते हैं कि ये कुछ U straight line kind of है, बिल्कुल इस तरीके से। तो ये ज़ीरो डिग्री, ये है थर्टी डिग्री, ये है हमारी फोर्टी फाइव डिग्री, ये है सिक्सटी डिग्री और ये कुछ सीधा है यू, तो ये है हमारा नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो हमने क्या मान लिया, हमको हमने जो है इनको एक एंगल के रूप में हमने मान लिया है, ठीक है। ध्यान से समझिएगा। अच्छा जी, अब ध्यान दीजिए हम क्या कर रहे हैं। हम सबसे पहले साइन की वैल्यू निकालने वाले हैं। किसके लिए? Sine theta. Sine theta, theta की जगह आपके ज़ीरो हो सकते हैं, थर्टी हो सकते हैं, फोर्टी फाइव डिग्री हो सकते हैं, सिक्सटी डिग्री हो सकते हैं और नाइन्टी डिग्री हो सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमने एक फॉर्मूला, मतलब मैंने, मतलब ऐसा नहीं है कि ऐसा कोई फॉर्मूला होता है, बस it's just a kind of a method, okay, कि आप क्या करेंगे, अंडर रूट, ये भी कहो कि होल रूट, डाउन फिंगर, ठीक है, अपॉन फोर, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, यूँ कि हमको साइन ज़ीरो की वैल्यू निकालनी है तो हम क्या करेंगे, ये वाला फिंगर जो है ना, ये वाला फिंगर हम क्लोज कर लेंगे। क्या करेंगे, ये वाली फिंगर जो है हम क्लोज कर लेंगे। चलो यहाँ पे दूसरे कलर से बता देती हूँ, ये देखो, ये वाली फिंगर हम क्या करेंगे, क्लोज कर लेंगे। क्लोज करेंगे तो नीचे साइड, मतलब इस जिस फिंगर को हमने क्लोज किया है उसके नीचे हमको कितने फिंगर दिखाई दे रहे हैं, आप बोलोगे दी एक भी फिंगर नहीं, वेरी गुड। तो आप ऊपर में लिखोगे ज़ीरो, नीचे लिखोगे फोर। जब आप इसे सॉल्व करोगे then it will be the zero. Okay, आ जाइए। अब हम इसी तरीके से हम साइन थर्टी, फिर हमारा sine forty five degree, then sine sixty degree और फिर साइन नाइन्टी डिग्री की वैल्यू हम लोग निकालेंगे अभी, ठीक है। चलिए, आपको जो आपको जचे आप उस तरीके से आप करेंगे, मैंने बस आपको ऑप्शन दे दिया है। ओके, आ जाइए। साइन थर्टी, जब हम साइन थर्टी की बात करेंगे तो ये वाला फिंगर को जो है, जिस फिंगर को, लिटिल फिंगर को हमने जो क्लोज करा था इसको हम खोल देंगे और फिर ये वाले फिंगर को क्या करेंगे, क्लोज कर लेंगे। ओके, तो अब हमको नीचे में कितने फिंगर दिखाई दे रहे हैं, नीचे में हमको एक फिंगर दिखाई दे रहे हैं, तो one upon under root one upon four. जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो फोर के ऊपर से रूट हट जाएगा बेटा, ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा रूट वन, और जब आप इसे रिसिप्रोकल करेंगे ये सॉल्व होकर के आ जाएगा one by root two. I hope कि इसमें किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा जी, आ जाइए साइन फोर्टी फाइव। अब आप क्या करेंगे कि दोनों फिंगर को खोल लेंगे और ये वाली फिंगर जो है अब आपको इसको क्या करनी है, क्लोज करनी है। तो साइन फोर्टी फाइव में आप देखेंगे नीचे की ओर कितने फिंगर है बच्चे, नीचे की ओर दो फिंगर है, तो रूट टू अपॉन क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अब इसे आप सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन रूट टू। जब आप इसे सॉल्व करेंगे ये होगा root one upon root two. आप इसको देखेंगे ये हो जाएगा वन बाय रूट टू, ठीक है। आ जाइए, अब आपने साइन सिक्सटी डिग्री निकालनी है, बाकी सारे फिंगर को खोल लीजिए और इस फिंगर को ऑफ कर लीजिए, मतलब <laughs> बंद कर लीजिए। तो ये नीचे में कितने फिंगर आपको दिख रहे हैं, तीन दिख रहे हैं, तो रूट थ्री अपॉन फोर जब आप इसे सॉल्व करेंगे ये क्या होता है, root three upon two. Okay, आ जाइए इस पर साइन नाइन्टी डिग्री पे। अब क्या करेंगे, थंब को रहने देंगे ओपन, बाकी, अ, थंब को क्लोज कर लेंगे और बाकी सारे फिंगर को हम क्या करेंगे, ओपन कर लेंगे। तो इस दौरान हमें डाउन में कितने फिंगर मिल जाएंगे, हमें मिल जाएंगे फोर और ये फोर। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये two upon two that will be the one. तो ये रही हमारे साइन की वैल्यू, साइन थीटा की ये वैल्यू रही। ओके, अब जो है अब मैं आपको कॉस का निकाल के दिखाऊंगी, ठीक है। चलो आ जाओ।
हाँ जी, तो चलिए अब हम कॉस की वैल्यू निकालने चलते हैं, ठीक है। कॉस के लिए अब हम जो वैल्यू निकालेंगे ये क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा कि अब जो है ना, आपने शुरुआत में जब साइन को आपने निकाला था तो नीचे से फिंगर को क्लोज करना शुरू किया था। हम फिर से इसको बना लेते हैं। ये हमारी ज़ीरो डिग्री, ये हमारा थर्टी डिग्री, ये हमारा फोर्टी फाइव डिग्री, ये हमारा सिक्सटी डिग्री और ये हमारा नाइन्टी डिग्री। ओके, तो हमने जब साइन निकाला था उस दौरान हमने नीचे से फिंगर को क्लोज़ करना शुरू किया था। अब हम लोग ऊपर से फिंगर को क्लोज़ करना शुरू करेंगे, ठीक है। बस इतना ध्यान में रखना। हम लोग क्या निकाल रहे हैं, कॉस थीटा। पहले हम लोग निकालेंगे cos 90 degree, then cos 60 degree, then cos 45 degree, उसके बाद cos 30 degree, then cos 0 degree. Okay, ये हमारा रहा। अब आ जाओ, अब हम क्या करेंगे कि अब हमें ऊपर से फिंगर को क्लोज करना है। फॉर्मूला याद रखना है। हाँ, फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिखा ही नहीं, चलो मैं लिख देती हूँ। देखो, इसको निकालने के लिए आपको क्या करनी है, under root upper finger upon four, ठीक है, बस इतना ध्यान में रखना है। आ जाइए, अब आपने क्या करना है, इसे क्लोज करना है और ठीक है, अब आप क्लोज करो। अब देखो कि यहाँ पे आपको कितने दिखाई दे रहे हैं, मतलब कि सिंपल सी बात है, यहाँ पे आपको जो है नीचे, यहाँ पे ऊपर में कितने फिंगर दिखाई दे रहे हैं। आप बोलोगे ऑब्वियस सी बात है दी, एक भी फिंगर मेरे को नहीं दिखाई दे रहे हैं, यही जवाब होगा ना। आप क्या बोलोगे, आपको कोई फिंगर यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं? नहीं दिखाई दे रहे, तो आप तो यही बोलोगे। आ जाओ, तो हम यहाँ क्या क्या करेंगे, लिखेंगे अंडर रूट ज़ीरो अपॉन फोर, फिर से हम सॉल्व करेंगे, then it will be the zero. Okay, आ जाइए कॉस सिक्सटी। अब आपने क्या करनी है, ऊपर वाले फिंगर को मतलब थंब को ओपन कर लेनी है और इंडेक्स फिंगर को क्लोज कर लेनी है, ठीक है। सिक्सटी निकाल रहे हैं तो under root one okay upon four, ये हो जाएगा ये one by root two. Cos forty five पे आ जाते हैं। अब ऊपर के दोनों फिंगर खोल लीजिए और इस फिंगर को क्लोज कर लीजिए, क्या होगा, टू, ये फोर, ये one by root two is equal to one upon root two. Okay, आ जाइए कॉस थर्टी पे आ जाइए, बाकी सारे ऊपर के फिंगर को ओपन कर ली, ये ओपन कर लीजिए और थर्टी वाले को क्लोज कर लीजिए। ये क्या होगा, three upon four mean root three by two.
root three by two. अच्छा जी, कॉस ज़ीरो डिग्री की अगर हम बात करें तो कॉस ज़ीरो जो हो जाएगा वो हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा four four two by two upon one. तो ये रही हमारी इस तरीके से निकालने की प्रोसेस। तो आप जो है इसको करते हैं, अगर आपको लगता है कि भाई आपसे याद नहीं होता तो आप ये तरीका अपना सकते हैं, नहीं तो इसके अलावा जो है एक और तरीका है वो भी मैं बता देती हूँ। ध्यान से सुनिएगा कि यहाँ पे अब कोई बच्चा ऐसा सोचेगा कि दी एक बात बताओ, मैं टैन की वैल्यू बाकी की वैल्यू मैं कैसे याद रखूँगा, वो तो आपने बताया ही नहीं। बताती हूँ, ध्यान दो। आपको एक फॉर्मूला याद है, मैंने आपको बताया था कि sine theta upon cos theta is equal to tan होते हैं होते हैं। तो बस आपने क्या करनी है, साइन की वैल्यू और कॉस की वैल्यू को ऊपर नीचे रख देना है, देन आफ्टर सॉल्व करोगे आपको टेन की वैल्यू मिल जाएगी। I know थोड़ा सा ये जो है ये लेंदी हो जाता है, तो ये उन बच्चों के लिए है भाई जिनसे याद नहीं होता है या जिनसे को जो है चीज़ें ध्यान में नहीं रहती हैं, कई बार हो सकता है ना, तो इसलिए मैं आपको दो रास्ते बता रही हूँ। तो आप इसको फॉलो करके, और अब सिंपल सी बात है, अगर साइन से आप चाहो तो कॉसेक की वैल्यू निकाल सकते हो, क्यों, वन बाई साइन कर देना आपको कॉसेक की वैल्यू मिल जाएगी, वन बाई कॉस कर देना आपको सेक की वैल्यू मिल जाएगी, वन बाई कॉस करोगे तो सेक की वैल्यू मिल जाएगी, और वन बाई टेन कर दोगे तो कॉट की वैल्यू मिल जाएगी। लो हो गया, सॉल्यूशन यही है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और आगे का जो तरीका है वो ये है, आ जाओ कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिख लेंगे, आ जाइए, हमने लिखा sine theta, sine cos tan cosec sec cot, ठीक है, ठीक है। मैं इसको ना ड्रॉ कर देती हूँ, एक मिनट रुको, मैं ड्रॉ कर दे रही हूँ। चलो ये लो, ये देखो ड्रॉ हो चुकी है। अब हम लोग जो है इस पे क्या करेंगे, सबको फिल करेंगे। ओके, ध्यान से देखना। देखो जब बात आती है साइन की ना, तो याद रखना ये ना धीरे धीरे क्या होगा, बढ़ेगा। कैसे बढ़ेगा देखो बताती हूँ। साइन ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, साइन ज़ीरो क्या होगा, ज़ीरो होगा। अच्छा, ज़ीरो के बाद ठीक ये क्या होगा, ज़ीरो के बाद ये वन बाई टू हो जाएगा। हम्म, ज़ीरो के बाद ये क्या हो जाएगा, वन बाय टू हो जाएगा, ठीक है। Sine zero zero, sine thirty one by two. अब इसके बाद फोर्टी फाइव पे ये रूट लगा देना, ठीक है, वन बाई रूट टू हो जाएगी। सिक्सटी पे जब आओगे तो रूट थ्री बाई टू कर देना, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो है तुम्हारा ये क्या हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। ओके, तो पहले क्या कहा, sine zero zero, sine thirty one by two, sine forty five one by root two, sine sixty root three by two और sine ninety one. Sine zero zero और साइन नाइन्टी वन उसी के बीच में जो है ध्यान देना, हमेशा से जीरो के बाद हाफ हो जाएंगे यानी वन बाई टू, उसके बाद one by root two, then after root three by two. अब इसका अगर याद हो गया ना तो तुम्हें ना बाकी सब का ध्यान में आ जाएगा। कैसे, देखो जो यहाँ पे तुमने इसके लिए लिखा है ना, कॉस, जो तुम्हारे साइन के लिए लिखा है ना, ठीक इसकी ऑपोजिट करते चलो और वो वैल्यू कॉस में लगाते चलो। जैसे देखो यहाँ पे साइन ज़ीरो क्या है, ज़ीरो है, ठीक है, तो कॉस जो है ना ठीक उल्टा हो जाएगा, किसका, ज़ीरो का उल्टा। ये जस्ट लाइक समझ लो कि नाइन्टी जो है ना, साइन नाइन्टी की जो वैल्यू होगी वही वैल्यू आपकी किसकी हो जाएगी, कॉस ज़ीरो की, यानी ये वन हो जाएगा। अच्छा, अब क्योंकि ये वन हो चुका है, ये वन हो चुका है, तो साइन थर्टी हो जाएगी रूट थ्री बाई टू। इधर से बस रिपीट करते चलो, ये इधर इधर से ना बैक की ओर भागते चलो कॉस के लिए, ठीक है, यही काम करना है। Sine forty, forty five one by root two same ही रहेंगे, साइन सिक्सटी वन बाई टू और साइन नाइन, ये sorry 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 my bad my bad, cos zero one, cos thirty root three by two, cos forty five one by root two, cos sixty one by two, okay, और उसी तरीके से कॉस नाइन्टी ज़ीरो हो जाएंगे। ओके, अब यहीं पे देखो कि यहीं पे तुमको क्या करना है, वन बाई ज़ीरो करना है। देखो वन बाई ज़ीरो, यहाँ मान के चलो ये डिवीज़न का साइन है, वन बाई ज़ीरो क्या हो जाएंगे, जाहिर सी बात है यह जो है ज़ीरो हो जाएंगे, ठीक है। यह क्या हो, वन बाई रूट टू, अब देखो ध्यान से देखना, ये क्या होगा, ये ऊपर चला जाएगा, जाहिर सी बात है ये कट जाएगा, तो क्या होगा वन बाई रूट थ्री, ठीक है। सॉल्व करने तो आती ही है, वन बाई रूट थ्री, देखो ना बता देती हूँ, ये देखो वन बाई रूट टू है और ये अपॉन, ये रूट थ्री बाई टू है, तो आप इसको क्या करोगे, ऐसे लिखोगे ना, वन बाई टू इंटू ये टू ऊपर चला जाएगा और रूट थ्री नीचे आ जाएगा, तो ये और ये कैंसिल और ये बच जाएंगे वन अपॉन रूट थ्री, बस यही ऐसे ही सॉल्व करना है, ठीक है। आगे आ जाओ, टेन फोर्टी फाइव जो है रूट टू रूट टू कट जाएंगे और ये बच जाएंगे वन, और टेन सिक्सटी जो है ये आपके कितने हो जाएंगे, तो ये हो जाएंगे टू और टू कट जाएंगे, ये बच जाएगा रूट थ्री। और ध्यान दीजिएगा ज़ीरो से जब आप किसी नंबर में जब आप ये डिवाइड देते हैं तो वह नंबर जो है not define होता है। क्या होता है, not define.
ठीक है। कई जगह पे लोग इसको इन्फिनिटी के साइन से भी डिनोट करते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा इसको। ओके, आ जाइए। अब कॉसेक की जो वैल्यू होगी ना वन बाई साइन होगी, क्या होगी, वन बाई साइन। तो अब ध्यान दीजिए, इसके ऊपर वन आप लगाएंगे तो वन में आप जीरो से डिवाइड देंगे तो जाहिर सी बात है यह क्या हो जाएगी, नॉट डिफाइन हो जाएगी, नॉट डिफाइंड बोले तो इन्फिनिटी भी आप बोल सकते हैं। अच्छा, ये क्या हो जाएगी, यह जो है कॉसेक जो है ये आपकी वन और वन कैंसिल हो जाएंगी, ये क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। अच्छा जी, अब आते हैं किसके ऊपर, फोर्टी फाइव, तो ये ब-, ये हमारी बन जाएगी रूट टू, क्या हो जाएगी, रूट टू। और फिर आप यहाँ आ जाएंगे तो ये हो जाएगी टू अपॉन रूट थ्री, ये उल्टा हो जाएगा। अच्छा, ये क्या हो जाएगा, ये आपका वन बाय वन वन ही हो जाएगा, ठीक है। कैसे किया, तो देखो वन अपॉन साइन जो होता है ये हमारा कॉसेक होता है, बस उसी पे क्या किया ना, ये वैल्यू जो है ये साइन वाली वैल्यू जो है वो पुट कर दिया बस। उसी तरीके से सेक को निकालेंगे तो यहाँ पे देखना कि सेक ज़ीरो हो जाएगा, ये आपका कितना वन, ओके, सेक थर्टी हो जाएंगे टू बाय रूट थ्री, ये हो जाएगा रूट टू, ये हो जाएंगे आपके सिक-, अ, सेक सिक्सटी हो जाएंगे टू, ओके, और यह सेक जो नाइन्टी डिग्री है ये हो जाएगा नॉट डिफाइंड। आ जाइए, अब आते हैं कॉट पे। तो वन बाई, यहाँ पे जैसे देखिए आपने वन बाई कॉस करा तो निकल गया सेक की वैल्यू, उसी तरीके से वन बाई टेन करोगे तो कॉट की वैल्यू जो है निकल जाएगी। ओके, तो यहाँ पे आप आ जाइए और वन बाई आप क्या करेंगे ये, तो आपका ये क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइन हो जाएगा, जाहिर सी बात है नॉट, ओके, ये हो गया। अच्छा, यहाँ आ जाइए तो ये क्या हो जाएगा आपके कॉट थर्टी क्या हो जाएंगे, तो कॉट थर्टी हो जाएंगे रूट थ्री, आपके कॉट फोर्टी फाइव हो जाएंगे वन, कॉट सिक्सटी हो जाएंगे वन बाय रूट थ्री और कॉट नाइन्टी हो जाएंगे ज़ीरो। इस तरीके से आप जो है ये क्या कर सकते हो, आपके पास ये दो ऑप्शन है, आपको जैसे सुटेबल लगता है आप वैसे आप इसको याद करें।
तो लेकिन हमेशा याद रखिएगा, वो बात ये है कि सिर्फ एक बार दो बार आप पढ़ोगे तो हो सकता है कि आपको यह जो है याद हो जाए और आपको लगे कि हाँ भाई याद हो गया है, लेकिन आपको ना इसे डेली बेसिस पे इसकी प्रैक्टिस करते रहनी पड़ेगी। नहीं प्रैक्टिस करोगे तो फिर दिक्कत यही आएगी कि फिर आप भूल जाओगे, और भूल जाओगे तो फिर आप <laughs> सिंपल सी बात है ना, फिर कुछ कहीं के नहीं रहोगे, क्योंकि आगे जो है आपके कई सारे क्वेश्चन आप देखोगे कि ये क्वेश्चन जो है इसमें ना आने वाले होते हैं, कई बार क्वेश्चन जो है आपके आते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो अब एक बहुत ही मज़ेदार सा कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं जो कि है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का क्या रोल होता है, ये क्या होता है ये, क्यों, क्योंकि यह जो है ना तुम्हें बहुत काम आने वाला है, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। तुम्हें याद होगा कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के बारे में मैंने तुम्हें पढ़ा रखा है, ये क्या होता है, किस तरीके से होता है, ध्यान देना। अभी आ, कई बच्चे ऐसे होंगे जो सोच रहे होंगे कि दी आखिर ये क्या होता है। अभी बताती हूँ कि आपने कभी ना कभी ये ज़रूर देखा होगा कि sine 90 minus theta is equal to cos theta, और तुम बोलते हो दी हमें ना ये ना याद रखना पड़ता है, हमें तो पता भी नहीं है ये आखिर आता कहाँ से है। आज वही बताने वाली हूँ कि ये कहाँ से आता है, ठीक है। चलो यहाँ पे मैं ना एक ट्रायंगल ऐड कर दे रही हूँ, ज़्यादा बढ़िया रहेगा समझाने में। वेट अ मिनट। हाँ जी, तो देखो ये रहा हमारा ट्रायंगल, ठीक है। ये है ए, ये है बी और ये है सी। इसके बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ, ये होते हैं 90 डिग्री, ओके। ये वाले को हमने माना थीटा, क्या माना, थीटा। अच्छा जी, अब ध्यान दीजिएगा कि अगर मैं आपसे पूछूं कि बच्चे ये वाली एंगल जो है वह कितनी होगी, क्या मुझे आप बता सकते हो? आप ना अभी ही क्या करो, वीडियो को पॉज करो और कमेंट में आंसर बताओ, ठीक है। ओके, तो मैं बता दूं, ध्यान से देखना कि आपको पता है कि इस ट्रायंगल के एंगल का सम होता है 180 डिग्री, ओके। ये देखिए कि यह जो है ये एक्चुअली एंगल बी जो है ये आपके क्या है, 90 डिग्री है। पहले इस बात को मैं समझा दूं, ठीक है। तो angle C and angle A जो होंगे ये ऑब्वियस सी बात है कि ये लेस देन 90 डिग्री होंगे।
लेस देन 90 डिग्री होंगे। होने के पीछे रीज़न ये है ना कि कोई भी एंगल अगर 90 डिग्री से बड़ा हो गया तो दो ही एंगल मिलकर के 180 हो जाएंगे ना, फिर तो ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट ही नहीं रहेगा जी। तो आपने ये बतानी है कि ये एंगल क्या होंगे, तो ध्यान दीजिएगा कि यह एंगल जो होंगे यह 90 में से आप थीटा को आप माइनस कर दीजिए उतना ही होगा। फॉर सपोज अगर ये ध्यान दीजिए, अब हमने क्या कहा, हमने कहा कि एंगल सी जो है इज इक्वल टू थीटा, तो angle A is equal to 90 minus theta. Example के लिए अभी बता देती हूँ, ध्यान से देखिएगा कि आप ना कोई तो भी एंगल ले लीजिए, आपको पता है यहाँ पे कि ये जो है ना आपके एंगल बी और एंगल ये सॉरी एंगल सी और एंगल ए मिलकर के 90 डिग्री होने वाले हैं। Angle C plus angle A मिलकर के 90 डिग्री होने वाले हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है, आ जाइए। अब जो है मैं आपको जो बताने वाली हूँ उस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। क्या ध्यान में रखना है, ध्यान दे दीजिए। हमने कहा कि ये जो है ये हम लोग का मान लो एक्स सेंटीमीटर है, एक्स है, ये वाई है और ये जेड है। ठीक है, ये चलो आर ले लेते हैं या फिर जेड ही ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है जी, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आ जाइए। अब जो है अब हम लोग आते हैं हमारे कॉन्सेप्ट पे। तो अगर इसके अकॉर्डिंग अगर हम आपसे बात कहें कि बताइए साइन थीटा जो है वह कितना होगा, आपको मैंने पिछले क्लास में सिखा रखा है साइन थीटा क्या होगा। तो हमेशा से हमने कहा है कि आप ये वाला याद रखेंगे, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। ठीक है, चलिए तो ये वाला जो है साइन के लिए, कॉस के लिए, टैन के लिए। ओके, तो साइन के लिए पी बाई एच, तो पी बाई एच बोले तो पी यानी वाई, ओके, और एच बोले तो जेड। ठीक है, अच्छा कॉस थीटा क्या हो जाएगा बच्चे बता देंगे, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा हो जाएंगे आपके बी बाई एच, तो बी बोले तो एक्स और एच बोले तो जेड। आ जाइए टैन थीटा ये हो जाएंगे पी बाई बी, तो वाई अपॉन एक्स। ओके, अच्छा हमने बताया था आपको कि कॉसेक के लिए, कॉसेक थीटा के लिए आप साइन की ही वैल्यू को बस उलट पुलट कर दीजिए, ये हो गया। अच्छा हमने कहा सेक थीटा, उसके लिए कॉस की वैल्यू को उलट पुलट कर दीजिए, z upon x. Okay, कॉट थीटा के लिए टैन की वैल्यू को उलट पुलट कर दीजिए, मिल गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, होना भी नहीं चाहिए। और यहाँ तक अगर आ गए हो और आपको मेरी बताई सारी चीज़ें अगर समझ में आ रही हैं तो मैं आपको यही कहूँगी कि देखो बच्चे, आपके लिए इतना जो भी है मेरी तरफ से जो भी हो पा रहा है, मैं आपको जितना बेसिक्स पे जाके पढ़ा सकती हूँ, समझा सकती हूँ, और जितना चीज़ों को मेरी तरफ से ये कोशिश रहती है कि मैं कभी भी बच्चों को कॉन्सेप्ट रटने से बजाय जो है मैं उनको बेटर तरीके से समझाऊं, जिससे कि उनकी समझ जो है वो डेवलप हो। यूँ कहो कि बच्चे जो है किसी चीज़ को रटने के बजाय ना उनको बेसिक्स क्लैरिटी मिले, बेसिक्स कॉन्सेप्ट उसके ज़्यादा क्लियर हों। तो <laughs> अगर आपको लगता है कि हाँ दी नहीं आप अफोर्ड कर रहे हो, तो वही मेरे लिए प्यारे प्यारे कमेंट करना मत भूलना। मुझे बिल्कुल, मैं बहुत ही दिल से आपके कमेंट का इंतज़ार करती हूँ कि मेरे प्यारे प्यारे भाई बहन जो है वो मेरे लिए कमेंट करेंगे। कई बार जो होता है वो थोड़ा बुरा भी लगता है कि यार कोई <laughs> किसी ने जो है वीडियो देखने के लिए बहुत सारे लोगों ने देखी, बट कोई जो है वो लाइक तक नहीं करते, कमेंट तो दूर की बात है, तो थोड़ा बुरा लगता है। चलो, और फिर हमेशा की तरह यही कहूँगी कि देखो ये स्टडी नोट्स जो है वो तुम्हें मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसको तुम्हें जाके ज्वाइन कर लेनी है। उसके लिंक तुम्हें कहाँ मिलेगी, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही एक बार तुम ज़रूर चेकआउट करना, वहाँ पे मैंने पी वाई क्यूज़ से रिलेटेड जो है पी वाई क्यूज़ सॉल्व करने के लिए जो है रिलेवेंट बुक जो है वो लिंक के साथ मैंने पेस्ट कर रखी है, जाओ देखो। और उसके अलावा और भी कई सारी इसेंशियल चीज़ें हैं जो तुम्हें मदद करेंगी, ठीक है। तो जाइए चेक कीजिए, चेकआउट कीजिए, और अगर आपको कुछ जचता है तो आप ज़रूर वहाँ से परचेज़ कीजिए। ओके, और हमारी ऐप जो है वो प्ले स्टोर पे आ चुकी है, तो जाइए फटाफट से डाउनलोड कीजिए और मैं कैसा पढ़ाती हूँ उसका रिव्यू ज़रूर वहाँ पे दे देना। ओके, तो चलो अब जो है हम लोग, और हमेशा हाँ एक और चीज़ कि आप जब जो भी पी वाई क्यूज़ आप सॉल्व कर रहे हो, लेक्चर देख रहे हो, अभी पढ़ाई कर रहे हो, अपनी preparation कर रहे हो, इस दौरान कोई ना कोई प्रॉब्लम्स बच्चों को आती रहती है। बच्चे जो है पर्सनली जो है उनका अपने मेंटोर के साथ, अपने टीचर के साथ किसी तरह का कम्युनिकेशन नहीं होता, जिस वजह से बच्चे बेचारे जो है कई बार उनमें फोमो क्रिएट होना शुरू हो जाता है, means fear of missing out, you know कि कैसे हम करेंगे, बाकी सारे बच्चे निकल रहे हैं मेरे से आगे, हम मतलब आज की जिस तरीके की आज का सिनेरियो हो गया है ना, उसमें बच्चों के दिमाग में ये सारे ख्याल आने आम बात है। तो देखो बच्चे, सिंपल सी बात है, एक बड़ी बहन होने के नाते मैं ये कहूँगी कि यहाँ पे देखो यूट्यूब पे आपके साथ कांटेक्ट मतलब बोलते हैं ना कम्युनिकेट कर पाना, it's not possible for me, so that कि यही कहूँगी कि हमारी Mentorship प्रोग्राम है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। प्राइस बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। आप इसके ज्वाइन करने के लिए आपको हमारी जो नंबर है व्हाट्सएप नंबर इस पर आपको क्या करना है, व्हाट्सएप करना है। हमारी team as soon as possible आपको रिप्लाई करेगी। देन आफ्टर कैसे हमारी Mentorship प्रोग्राम में इनरोल करना है और किस प्रकार से आप जो है मेरे से जुड़ सकते हो, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बता दी जाएंगी। तो मैं आपका बहुत बेसब्री से इंतज़ार करूँगी, ज़रूर आइए और अपनी NEET की जर्नी में अपनी दी को ज़रूर शामिल कीजिए। चलो आगे बढ़ते हैं। आई होप कि आपने इस, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, तो देखिए यहाँ पे ये चीज़ तो समझ में आ गया। अब सवाल ये उठता है कि यहाँ पे कई बार जो है, अब याद करो मैंने ये वाला, ये वाला कॉन्सेप्ट जो है ना, ये मैंने आपको बता रखा है। क्या बता रखा है मैंने आपको? ये कह रखा है कि देखो बच्चे, ये वाले के लिए अगर थीटा मुझे निकालना है तो जाहिर सी बात है फॉर थी, यहाँ पे मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन कर दे रही हूँ कि फॉर साइन थीटा, ठीक है, या for theta, basically for theta, ठीक है, जिसमें sine theta, cos theta, tan theta, cot theta ये सब आ जाएंगे, ठीक है। तो फॉर थीटा क्या होंगे, याद रखिएगा, ए बी जो है, ए बी, ए बी जो है इसे आप परपेंडिकुलर मानेंगे। क्या मानेंगे? परपेंडिकुलर मानेंगे। ओके, जो बी सी है इसे आप बेस मानेंगे, ओके, और ए सी जो है इसे आप हाइपोटेनस मानेंगे। बट, बट बड़ा वाला but, for 90 degree minus theta, इसके लिए आपको क्या करना होगा कि उस सिचुएशन में परपेंडिकुलर कौन हो जाएगा बच्चे, तो परपेंडिकुलर हो जाएगा बी सी। बी सी क्या हो जाएंगे? परपेंडिकुलर। ओके, फिर ए बी बेस हो जाएगा, ए बी बेस हो जाएगा और ए सी एज ऑलवेज हाइपोटेनस रहेगा। ये चीज़ मैं फिर से क्लियर कर दे रही हूँ। ओके, अब आ जाओ जी फॉर्मूला के ऊपर, ठीक है। अब देखना अब कैसे आएगा, <laughs> कैसे बनेगा, अब कुछ भी नहीं छूटने वाला आपका, ठीक है। चलो आ जाओ। Sine 90 minus theta is equal to क्या होता है, साइन थीटा क्या होता है, पी बाई एच, यही होता है ना, पी बाई एच। तो पी बी सी, बी सी क्या है बच्चे, एक्स है, X upon H, H H H H H बोले तो ए सी, बोले तो जेड। चलो इसको भी मैं क्लियर कर दे रही हूँ ताकि आप बच्चों को डाउट हो सकती है, तो चलो इसको भी मैं क्लियर कर दे रही हूँ कि B C upon A C, A C is equal to X upon Z. अब ध्यान से देखो, ये x अपॉन z जो है वो किसका है, ये देखो cos theta का है, यानी कि आप यहाँ पे लिख सकते हो कि ये है sine 90 minus theta is equal to cos theta. समझ में आ रही है बात? आ जाओ आगे, आ जाओ जी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। Cos 90 minus theta is equal to, अब आ जाओ, कॉस क्या होता है, बी बाई एच होता है, बी बाई एच, बी है हमारा ए बी और एच है ए सी। अच्छा, ए बी क्या है बच्चे, ए बी जो है वाई है और एच हमारा क्या है, जेड है, जेड है। आ जाओ यहाँ देखो, इस जगह पे देखो, इन, इस जगह पे देखो, साइन थीटा क्या है, वाई बाई जेड, इसको लिख सकते हैं साइन थीटा। हाँ जी, क्लियर हो रही है? आगे आ जाओ, चलो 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 चलो, टेन नाइन्टी माइनस थीटा, अयो मैं भी ना, 90 minus theta is equal to P by B, P by B, P P P P P P, P है बी सी और बी है ए बी। ओके आ जाइए, अब ये बी सी क्या है, बी सी जो है वो जेड है और ए बी क्या है, वाई है, क्या है, वाई है, जेड अपॉन वाई। अब बताओ जी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैंने कुछ गड़बड़ी की क्या, एक मिनट एक मिनट, अरे यार, P B P B P B C, ठीक है, B C upon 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 A B, ठीक है, तो बी सी है एक्स और ये है अपना वाई, ये क्या हो गया जी, एक्स अपॉन वाई। ये देखो कॉट थीटा, कॉट थीटा मिला ना। आ जाओ आगे, कॉसेक 90 माइनस थीटा, आ जाओ, ये क्या हो जाएगा, तो कॉसेक क्या होता है, वन बाय साइन होता है, होता है ना। तो हम इसको क्या लिखेंगे, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, लिखने के कई सारे तरीके हैं, देखो आप ऐसे भी लिख, आप चाहो तो मेरे तरीके से ये वाला जो है ये भी लिख सकते हो कि आप इसको क्या लिख दो, H by P, H by P बोले तो A C upon B C mean Z upon X, Z upon X बोले तो सेक थीटा। देखो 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 देखो, आ जाओ, सेक 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा, सेक यो छी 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 छी, कितना गंदा लग रहा है, sec 90 minus theta is equal to क्या हो जाएंगे, जल्दी बताओ। तो H upon B, H upon B बोले तो A C upon A B, यानी कि जेड अपॉन वाई।
ये हो गया कॉसेक थीटा। क्या हो गया? Cosec theta. आ जाओ, एक और बची हुई है, इसको भी कर लेते हैं। Cot 90 minus theta is equal to क्या हो जाएंगे, तो बी बाई पी बोले तो, बी बाई पी बोले तो A B upon B C. तो ए बी है हमारा वाई और ये है हमारा एक्स, तो वाई अपॉन एक्स हो गया टैन थीटा और ये हमारा क्लियर। अब बताओ जी, अब कैसे समझ में नहीं आएगा? समझ में आया कि नहीं आया? आ गया। तो ये चीज़ जो है ये हमारी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का कॉन्सेप्ट है और इसको आपने क्या करना है, ध्यान में रखना है। ओके, अच्छा, अब कई जगह पे अब जो है कुछ कुछ क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। मैं ना यहाँ पे एक दो क्वेश्चन आपको दे दे रही हूँ और मतलब कुछ बता भी दे रही हूँ जिससे कि आपकी चीज़ें जो है वो क्लियर हो जाए। देखो हमने क्या क्या सीखा, हमने वैल्यू ऑफ एंगल निकालने सीखे, साइन कॉस टैन, फिर हमने ये टेबल भी हमने देखा, टेबल को भी हमने लर्न किया, then after trigonometric complementary angles के बारे में हमने देखा। अब यहाँ पे एक दो चीज़ बताने वाली हूँ, ध्यान से सुनना, ठीक है, क्योंकि कई बार बच्चों को ये सारी चीज़ें जो है ना लगती है अरे बाप रे बाप कितनी बड़ी मुसीबत है। नहीं है मुसीबत भाई, बिल्कुल भी मुसीबत नहीं है, ट्रस्ट मी। आ जाइए, अब जो है हम क्या करते हैं, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो है ना ये हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, जिससे कि आप में कॉन्फिडेंस भी आ जाए, ठीक है। आइए देखिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन है yes, cosec square theta minus one, okay, into tan square theta, अयो, tan square theta is equal to one. ये आपने प्रूफ करना है, ठीक है। अब कई बच्चे होंगे सोचेंगे अरे दी ये तो मैंने कभी किया ही नहीं, टेंथ में जो था तो मैंने तो स्किप कर दिया था ये क्वेश्चन, वही ऑप्शन में आया था, मैंने ना छोड़ दिया, क्यों मेरे पल्ले ही नहीं पड़ा। अभी बताती हूँ पल्ले कैसे नहीं पड़ेगा भाई, मैं हूँ ना, आजा यहाँ देखो। <clears throat> सबसे पहले हम क्या करेंगे, एल एच एस लेंगे। एल एच एस बोले तो लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। एल एच एस वाला जो कॉन्सेप्ट है ये हम यहाँ पे लिख लेंगे। क्या है ये, है cosec square theta minus one into tan square theta. दो तरीके बताऊंगी, ध्यान में रखना। ओके, अभी एक चीज़ को समझो, क्या समझना है, अगर तुम्हें पहले वाला कॉन्सेप्ट जो है अगर याद है, सपोज करो कई बच्चे जो हैं जिनको याद होगा कि दी आपको पता है क्या, तो हम मैंने कहा क्या, तो कॉसेक स्क्वायर थीटा जो है ना, कॉसेक स्क्वायर थीटा जो है ना is equal to one plus cot square theta होता है। मैं बोलती हूँ मेरे को नहीं पता, तो ये कोई याद रखने की चीज़ है, हम नहीं याद रखते, मेरे को मेरे को नहीं याद है, लेकिन फिर भी मैं सॉल्व करूँगी। क्यों? अरे भाई अपन लोग वही है ना। <laughs> चलो आ जाओ, तो मैं भी याद नहीं रखूंगी ना तुम्हें याद करने दूंगी, लेकिन क्वेश्चन पूरा का पूरा सॉल्व होगा, मेरी गारंटी है। आ जाओ यहाँ पे ध्यान दो। मैंने कहा कॉसेक थीटा, बस मेरे को ये याद है, पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, बस और कुछ नहीं। कॉसेक जो होता है वो साइन का उल्टा होता है। क्या होता है? साइन का उल्टा होता है। आ जाओ, मैंने लिखा एच अपॉन पी का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, ओके। फिर ये मैंने लिखा पी बाई बी का स्क्वायर, आ जाओ, H square plus P square minus one, okay, ये हो गया मेरा P square by B square, ठीक है। आ जाओ जी, एलसीएम ले लो, पी स्क्वायर, ये हो गया एच स्क्वायर, ये माइनस पी स्क्वायर हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? आ जाओ। अच्छा जी, पी स्क्वायर और ये हो गया बी स्क्वायर। आ जाओ, अब ये हो गया, तुम्हें पता है पाइथागोरस थ्योरम के जरिए क्या होता है, H square minus P square is equal to क्या होता है, बी स्क्वायर होता है। तो B square upon P square into P square upon B square, अयो मैं भी ना, आ जाओ, ये ले, कट गया कट गया कट गया, इज इक्वल टू वन। लो, कोई रॉकेट साइंस नहीं, बताओ क्यों नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा। तुम्हें, मैं तो सिंपल सी बात है, मैं बच्चों को बिल्कुल भी नहीं बोलती कि तू फॉर्मूला याद कर। भाई बोलते हैं ना, हाथ कंगन को आरसी क्या, तुमको जो है, तुम इतने, तुम्हारे लिए ना देखो बहुत सारी चीज़ें याद करने लायक बची पड़ी हैं, ठीक है ना, तो तुम उसके लिए अपनी एनर्जी बचा के रखो ना, तुम फालतू चीज़ों में अपनी एनर्जी क्यों बचा रहे हो, ठीक है, मतलब क्यों खर्च कर रहे हो, बचाना, बचाने को तो वैसे तुम बचाते ही हो, मतलब खर्च क्यों करना। आ जाओ, चलो एक और क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, और मैं चाहूँगी कि ये क्वेश्चन जो है दो से तीन क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ, और ये क्वेश्चन जो है आप घर से करके आओगे, नेक्स्ट क्लास में मैं डिस्कस कर दूँगी। ओके, क्वेश्चन है ये, Sec square theta minus one, okay, into one minus, पता है मैं जब क्लास नाइन टेंथ में थी ना, मेरे टीचर हमेशा मुझसे बोलते थे तुम्हें फॉर्मूला याद क्यों नहीं रहता, तुम्हें फॉर्मूला याद क्यों नहीं रहता। मैं बोलती थी सर जी याद करने का क्या है, याद तो मेरे से होता नहीं है। हाँ बस सॉल्व करने के लिए कहोगे मैं सॉल्व कर दूंगी। भाई मेरा काम है एग्ज़ाम में, जाहिर सी बात है, मेरा कहना था कि भाई बोर्ड एग्जाम में मैं जाऊंगी, वहाँ पे मेरे को क्या करना है, सॉल्व ही करना है ना। अब ऐसा थोड़े है कि इन्विजिलेटर जो है मेरे को बुला करके पूछेंगे ए बेटा चलो बताओ आ, कि ये तुम्हारा जो है cosec square theta is equal to क्या होता है। मैं बोलूँगी sir cosec theta, cosec square theta is equal to ना one plus cot square theta होता है। पक ऐसा थोड़े होता है। चलो उसी तरीके से जब तुम भी NEET के एग्जाम में बैठोगे तो तुमको बैठा कर फॉर्मूला थोड़ा तुमसे पूछेंगे। भाई मेरे फॉर्मूला जो है वो तुम्हारे दिमाग में होना चाहिए और ये तभी होगा जब तुम प्रैक्टिस करोगे। बात समझ में आई? देखो कभी भी देखो तुम्हारे दिमाग में वो चीज़ ऑन द स्पॉट आ जाना चाहिए, फ़र्क नहीं पड़ता कैसे आ रहा है। तुम याद कर, तुमको याद करना जचता है तुम याद कर लो, तुमने प्रैक्टिस करके अपने दिमाग को इतना ट्रेंड कर रखा है कि नहीं भैया मेरे को भाई कुछ भी हो जाए मेरे को ये सवाल आएगा ही आएगा, मतलब मैं इसको बना ही लूँगा बस। तो हर किसी का अपना तरीका होता है ना। चलो आ जाओ, ये क्वेश्चन हो गए। देन आफ्टर हमारा दूसरा क्वेश्चन है sec theta into one minus sine theta, okay, into sec theta plus tan theta is equal to one. Okay, आ जाओ next question, one minus sine square theta into sec square theta is equal to one. ये क्वेश्चन जो है आपको सॉल्व करके आने हैं। ओके, नेक्स्ट क्लास में मैं क्या करूँगी, इस सभी को मैं डील कर दूंगी। और हाँ एक और चीज़ कि ये वाला जो है, ये जो आज हमने देखा, इसको एक बार आप घर पे भी खुद से प्रैक्टिस करेंगे। क्यों? क्योंकि जब आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपको चीज़ें बेहतर तरीके से समझ में आएंगी। और यह बात जो है यहाँ पे जो मैंने लिखा है, ये हर एक ट्रायंगल जो में जो जैसे आप राइट एंगल ट्रायंगल में जिस तरह से आप देखोगे आपको एंगल निकालना वगैरह होगा ना, तो ये वाली चीज़ें उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ये समझने का तरीका है, ठीक है ना। हो सकता है आपके ट्रायंगल के नेम अलग अलग हों, बट तरीका यही है, ठीक है ना। तो याद रखेंगे इस चीज़ को। तो आई होप कि आपको आज की क्लास जो है पसंद आई होगी और <laughs> मेरे समझाने का तरीका, मेरे बताने का जेस्चर अगर आपको अच्छा लग रहा है तो ऑब्वियस सी बात है, ये ये भी देखो, ये भी ना हम लोग का ना लेफ्ट लेफ्ट हैंड ही है, ठीक है। हाँ, तो अगर आपको चीज़ें अच्छी लग रही है तो ऑब्वियसली बोलूँगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरे लिए प्यारे प्यारे कमेंट करना मत भूलना। तो मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए keep learning and bye bye.